अब जराइस का साइज देखिए इसके सामने बाकी के रूम कूलर्स बच्चे से लगते हैं साथ ही इसमें कैस्टर वील्स भी दिये गए हैं जिनकी हेल्प से इसे एक जगह से दूसरी जगह मूव करना बहुत इजी हो जाता है दोस्तों आज हमारे पास है एक ऐसा रूम कूलर जिसे अगर आपने अपने कमरे में लगा लिया न तो आपके कमरे का तापमान एक दम से उपर से नीचे आ जाएगा आज हमारे पास है हिंद वेर का एक बहुत ही बड़े पंखे वाला रूम एर कुलर आप देख सकते हैं कि इसमें हमें कितने बड़े साइज का पंखा मिलता है और इस बड़े पंखे के साथ साथ हमें मिल जाता है इसमें तीन साइड से एर इनलेट ये देखिए, बैक साइड पे कितना बड़ा एर इनलेट मिलता है और साइड में भी पूरा एर इनलेट है इसकी तीनों साइड से हमें परफेक्ट एर सर्कुलेशन मिलता है और तीनों ही साइड हनी कॉम से पैड़ेड है ये देखिए, तीनों ही साइड पर इसमें हमें मिलते हैं हनी कॉम पैड़्स और एक्स्टर कूलिंग के लिए इसके टॉक पर मिलता है हमें ये आइस बॉक्स जिसमें हम आइस जाल सकते हैं जो इसकी हवा को और भी ज़्यादा कूल कर देती है Body ज़्यादा Heavy तो नहीं लेकिन ठीक ठाक है तो अब करते हैं इसके Controls की बात इसमें हमें Manual Keys मिलती है ये Cool के लिए यानि Pump को On या Off करने के लिए ये Speed Control के लिए और ये Swing को On या Off करने के लिए इसमें हमें मिलती है Mechanical Rotating Knobbs जिन्हें हम किसी भी Direction में Rotate कर सकते हैं देखिए Mechanical Knobbs हैं जो जल्दी खराब नहीं होती है Air की Direction उपर या नीचे करने के लिए यहां Side में हमें Adjusting Knobbs मिलती है इन से हम Air की Direction उपर या नीचे Adjust कर सकते हैं यह देखिए Side Swing Motorized है इसके लिए उपर टॉप पर हमें Swing On Off का यह बटन मिलता है इसको On करने पर Side Swings On हो जाती है देखिए कितना Smoothly Swing काम कर रहा है इससे हमें Room के हर कोने में हवा फिल होती है इस Cooler में हमें मिलता है 80 L का एक बड़ा Water Tank Model का नाम है Snow Crest और यहां पर Water Tank का Level चेक करने के लिए यह मीटर दिया गया है Water Tank फिल करने के लिए यहां Side में Point दिया गया है जिसमें हम Pipe Connect कर सकते है Back Side से भी हम पानी फिल कर सकते है यहां से एक Jug की Help से या Balty से अगर हम पानी डालना चाहें तो इस Side में पानी भरने का कोई Option नहीं है तो चलिए अब इसका Back Cover उपन करते हैं और अंदर से इसकी Build Quality देखते हैं Back Cover खोलने के लिए यह दो Screws दिये गया है इन्हें Unscrew कर लेंगे इसी तरह हम दूसरे Page को भी खोल लेंगे Plastic की Body है तो Page बड़ी आसानी से खुल जाते हैं Screw निकालने के बाद जाली को यहां से पकड़ेंगे और आराम से बाहर खीच लेंगे यह बहुत आराम से निकल जाती है यह देखिए और अंदर से हमें इस तरह का Frame देखने को मिलता है यह इसका Back Cover आसानी से बाहर आ जाता है और आप देखिए इसमें Honeycomb Pad लगे हुए है पूरा Frame प्लास्टिक से बना हुआ है इसी तरह कूलर के अंदर भी पूरा प्लास्टिक फ्रेम है फैन ब्लेड्स भी प्लास्टिक के ही है 80 लिटर का Water Tank काफी बड़ा फिल होता है जिसे एक बार फिल करने के बाद आप पूरी रात आराम से इसको एंजॉय कर सकते है फैन ब्लेड्स का काफी अच्छा साइज है जिससे हमें काफी दूर तक Air Throw मिलता है पूरी तरह से प्लास्टिक की बड़ी होने की विज़े से फैन फूल स्पीड पर भी बहुती कम आवाज करता है तो चलिए अब इसका Paper Test लेते हैं अब ही Cooler Off है यह देखिए और अब हम Cooler को करेंगे On अब मैंने Cooler को On कर दिया है और आप देख सकते हैं कि इसके हर Point पर हमें Air Flow मिल रहा है यह देखिए हर Point पर पूरा Air Flow है अब हम Paper को दूर ले कर चलते हैं यह देखिए इतनी दूर आने पर भी Air Flow उतना ही है छोटे Room Coolers में उनके पास तो Air Flow होता है लेकिन दूर जाने पर ऐसा Air Flow देखने को नहीं मिलता है और ऐसा स्ट्रोंग Air Flow मिलता है हमें क्योंकि इसका पंखा बहुत बड़ा है जितना बड़ा फैन होगा उतनी ही दूर तक Air Throw हमें मिलेगा तो दोस्तों मेरे खयाल में एक गर्म रूम को ठंडा करने के लिए यह Cooler एक अच्छा Option हो सकता है अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे Like करें, Share करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें Thank you